हेलो बच्चों, welcome back to our channel Billion Education where we aim to reach and teach billion population. तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आप सब जानते हैं, हमने थर्मोडायनामिक्स का कारवां स्टार्ट कर दिया है और ऑलरेडी इस पे एक इंट्रोडक्टरी वीडियो हो चुका है। I hope आप सबने वो देख लिया होगा। ठीक है प्यारे बच्चों, तो I hope आपको ये सब पता चल गया है कि थर्मोडायनामिक्स में हम कौन सा सिस्टम पढ़ते हैं, क्या सराउंडिंग होता है, क्या इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, क्या एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, ये सब आपको पता चल गया है। एंड I hope आप अपनी पढ़ाई बहुत ही मस्त तरीके से कर रहे होंगे। ठीक है, हम आपका थर्मोडायनामिक्स जो चैप्टर है वो जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे। और आपको अगर पढ़ते वक्त कोई बच्चों तकलीफ होती है ना, तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखिए। ठीक है, और जल्दी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज़ भी लेके आएंगे जिसमें आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताएंगे कि जैसे थर्मोडायनामिक्स है तो उसमें कौन से मस्ट do question है, करना ही करना है। समझ में आया? वो किए बिना आपको एग्जाम में जाना नहीं है। समझ में आया? तो आप वीडियो को रेगुलर देखिए और उसकी पहले नोट्स बना लीजिए, बिना नोट्स बनाए फिर काम नहीं बनेगा। समझ में आया? ठीक है प्यारे बच्चों, चलो शुरू करते हैं। तो लास्ट टाइम हमने एंड किया था अपना लेक्चर एक्सटेंसिव और इंटेंसिव प्रॉपर्टी पे। ए सर, पहले लेक्चर में तो मज़ा आया, क्या पूरा चैप्टर आसान है? अरे बहुत ही आसान है, एकदम सिंपल। समझ में आया? बस डिम्पल को याद करो, सिंपल हो जाएगा चैप्टर। क्लियर? तो आज जो हम कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं उसे कहते हैं स्टेट फंक्शन। क्या? State function. अब बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये स्टेट फंक्शन क्या होता है। तो आप देख रहे हो यहाँ पे नाम में ही स्टेट है, नाम में ही क्या है? स्टेट। किसका स्टेट सर? अरे तनिक रुको जरा, सब्र करो, ठहरो जरा। ठीक है, अब देखिए स्टेट फंक्शन होता क्या है। पहले आप कुछ चित्रों को मैं बनाता हूं, उसे समझने की कोशिश करिए। ये देखिए, ये हमारा सिलेंडर रेडी हो गया। अब ये सिलेंडर के अंदर गैस भरी है बच्चों, और ये है पिस्टन। तो सबसे पहले मैंने क्या लिया? यस, सबसे पहले लिया मैंने सिलेंडर, और सिलेंडर के ऊपर लगा दिया ये पिस्टन। ठीक है, और पिस्टन के अंदर क्या भरे हो सर? यस प्यारे बच्चों, इसके अंदर है गैस।
गैस नहीं गैस। आप जानते हो ना हमारे भारतवर्ष में गैस और गैस में फर्क होता है, समझे? तो ये क्या है? यस, गैस। अब इस गैस का कुछ प्रेशर है, मान लीजिए P1, कुछ टेम्परेचर है, मान लीजिए T1, और कुछ बबुआ वॉल्यूम भी है। अरे टेम्परेचर, प्रेशर और वॉल्यूम भी है, और इसके कुछ नंबर ऑफ मोल्स भी हैं N। आया सबको समझ में? ये पिस्टन की स्टार्टिंग की कंडीशन है। क्या है पिस्टन की स्टार्टिंग की कंडीशन? अब इसे आप बदलोगे, अब इसे आप क्या करोगे? बदलोगे। सर इसे हम कैसे बदलेंगे? देखो तो जरा, ये T1 था, ये V1 है, ये N तो वैसे ही रहेगा, ये P change हो जाएगा, और क्या चेंज हो जाएगा? पिस्टन का पोजीशन भी चेंज हो जाएगा। कैसे? रुको देखो जरा, रुको जरा, देखो जरा, ये देखिए पिस्टन आ गया ऊपर। मतलब सर क्या बाहर से गैस आ गई? अरे नहीं बबुआ, यही जो गैस थी ना अंदर, ये गैस के पर्टिकलवा जो थे अंदर, यही सब एक्सपैंड हो गए। यही सब क्या हो गए? एक्सपैंड। देखिए कैसे, यहाँ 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 यहाँ, मतलब एक्सपेंशन हुआ। क्या हो गया? एक्सपेंशन। तो हमारा जो सिस्टम है वो पहले कौन से स्टेट पे था? ये ये सब क्या है? टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम, ये सब क्या है मेरे भाई? ये हमारे गैस का स्टेट बता रहा है कि गैस का कुछ प्रेशर है, गैस का कुछ वॉल्यूम है, गैस का कुछ टेम्परेचर है, और फिर बाद में वो क्या हो गया? टेम्परेचर T2 हो गया। चलो मानते हैं हम टेम्परेचर को सेम रखते हैं, हम सिर्फ प्रेशर को चेंज करेंगे। मान लीजिए वॉल्यूम जो है वो V2 हो गया और प्रेशर जो है वो P2 हो गया, और यहाँ पे ये क्या हो गया? ये, ये उतने का उतना है, मतलब टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं है। देखिए टेम्परेचर यहाँ पे भी T1, यहाँ पे भी T1। तो ये सब जो टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम है, ये क्या बता रही है? गैस की एक स्टेट बता रहे हैं। गैस की क्या बता रहे हैं? स्टेट बता रहे हैं। आप बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिए, पहले नॉर्मल तरीके से, बाद में मस्त डिंचैक एग्जाम्पल देंगे जिससे आपको समझ में आ जाएगा। अब जरा देखना, मैंने पिस्टन को ऊपर उठाया, मतलब प्रेशर को कम कर दिया। पहले प्रेशर कितना था? देखो मेरे प्यारे बच्चों, पहले प्रेशर था 1 एटीएम। आया समझ में? अब प्रेशर कितना है? अब प्रेशर हो गया है 0.5 एटीएम। आप उल्टा भी कर सकते हो, जैसे प्रेशर 1 एटीएम था, पिस्टन को नीचे लेके प्रेशर 2 एटमॉस्फेयर कर दोगे, प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम कम होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर कम होगा, प्रेशर कम होगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, प्रेशर ज़्यादा होगा तो वॉल्यूम कम हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रेशर क्या हो गया? कम, तो वॉल्यूम बढ़ गया। पहले वॉल्यूम कितना था? मान लीजिए 1 लीटर, अब कितना हो गया वॉल्यूम? 2 लीटर। आई होप प्यारे बच्चों आपको ये अच्छे से समझ में आ गया। तो ये गैस की एक स्टेट है, ये गैस की दूसरी स्टेट है। गैस को हमने एक स्टेट से किधर लेके आया? यस, दूसरी स्टेट।
ये तो इधर मैं लिख देता हूं state one, this is state one and this is state two. तो एक है स्टेट वन और एक है स्टेट टू। क्लियर? अब आपने ये पहले स्टेट से दूसरी स्टेट कैसे लाया, इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो ऐसी थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टी जो इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड करती है सिर्फ, उसे हम स्टेट फंक्शन कहते हैं। मान लो गैस का पहले प्रेशर था पी वन, अब हो गया पी टू। गैस का पहले वॉल्यूम था वी वन, अब हो गया वी टू. कैसे किया उससे कुछ लेना देना नहीं है, बस पहले कितना था और अभी कितना है। आपने किन हालातों में दसवीं पास किया, आपने दसवीं पास किया और फिर आपने उसके बाद ट्वेल्थ पास किया, किन हालातों में पास किया, क्या तकलीफ सही, जमाने को इससे कुछ लेना देना नहीं है मेरे दोस्त। तकलीफ तो आपको सहनी है, समझ में आया? सराउंडिंग को, सोसाइटी को कुछ लेना देना नहीं है। आप पहले कैसे थे और अब कैसे हो, बस वही स्टेट फंक्शन है। आया समझ में? उसको प्रोसेस से लेना देना नहीं है। तो चलिए आइए समझते हैं इसकी डेफिनेशन को। तो क्या है बच्चों मेरे स्टेट फंक्शन? तो स्टेट फंक्शन है ऐसी thermodynamic property. What is state function? ऐसी thermodynamic property which depends on initial and initial and final state of the system, जो सिर्फ किसके ऊपर डिपेंड करता है? Initial and final state of the system, not on path followed. इसको रास्ते से कुछ लेना देना नहीं है, not on path followed. कौन सा रास्ता चुना उससे कुछ लेना देना नहीं है, तो इसे हम कहेंगे स्टेट फंक्शन। चलिए अब एकदम ढासू सा आपको एग्जाम्पल देते हैं। मान लीजिए एक बिल्डिंग है, बिल्डर ने एक बिल्डिंग बनाई प्यारे बच्चों, और आपको उसके टेरेस तक जाना है। कहाँ तक जाना है? टेरेस तक जाना है। तो टेरेस तक जाने का तरीका क्या क्या है? पहले आप स्टेयरकेस से टेरेस पे जा सकते हो, या फिर लिफ्ट से जा सकते हो, या फिर पता है ना गोकुल में जैसे कृष्ण जी मटकी फोड़ा करते थे, वैसे आप भी अपना पथक बना के ऊपर जा सकते हो। आया समझ में? तो टेरेस पे जाने के तरीके अलग-अलग हैं। पहले आप ग्राउंड फ्लोर पे थे, अब आप कहाँ पे चले गए? टेरेस पे। आ गया समझ में? इस पूरे प्रोसेस में, इस पूरे प्रोसेस में जो टेरेस तक जाने का तरीका था वो अलग-अलग था। उस तरीके को हम बोलते हैं पाथ फंक्शन, जो इसके बाद आने वाला है। सर लेकिन अभी तो स्टेट फंक्शन आप बता रहे थे, उसका एग्जाम्पल दो ना। अरे भैया इसमें स्टेट फंक्शन क्या है बताओ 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 बताओ। अरे वही बिल्डिंग की हाइट।
बिल्डिंग की हाइट, आप लिफ्ट से जाओ, आप लिफ्ट से जाओ, आप किससे जाओ, स्टेयर केस से, आप गोविंदा पथक से जाओ, जैसे गोकुल में करते हैं, रास्ता अलग अलग होगा, लेकिन इस पूरे प्रोसेस में बिल्डिंग की हाइट थोड़ी बदलने वाली है मेरे दोस्त। यस, उसी को स्टेट फंक्शन कहते हैं। अब कुछ एग्जाम्पल जो आपके सीईटी में भी आपको मदद करेंगे, तो कौन कौन से एग्जाम्पल स्टेट फंक्शन के, उसे हम देखेंगे। तो स्टेट फंक्शन का एग्जाम्पल कुछ इस तरह से है। तो आप ले सकते हैं मास, या फिर ऐसे ले लेता हूं और अच्छे से लिखता हूं, नंबर ऑफ मोल्स। ये देखिए आपके सामने ही है, moles, temperature, pressure, volume, etcetera, बहुत सारे हैं। फिलहाल तो आप इतना याद रखिए। तो आई होप आप सबको स्टेट फंक्शन बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। पाथ फंक्शन क्या है प्यारे बच्चों, वही स्टेट ए से स्टेट बी तक जाने का तरीका। तो हम बढ़ते हैं अब किस पे, यस, अब हम बढ़ेंगे किस पे, पाथ फंक्शन पे। तो चलिए देखते हैं अगला concept, that is path function. ये हो गया हमारा क्या, पाथ फंक्शन। अब देखो बच्चों, ये रास्ता है। मान लीजिए आप स्टेट ए पे हैं और आपको कहाँ जाना है, बी तक। अब ए से बी जाने के अलग-अलग तरीके हैं, कैसे भी जा सकते हो। आया समझ में? सब अलग-अलग तरीके हैं। मान लीजिए ये स्टेट ए है और ये स्टेट बी है, आगे समझ में? मान लीजिए ऐसे आपका पोजीशन ए है, ये आपका पोजीशन है और ये आपकी बी का पोजीशन है, प्रीति का पोजीशन। तो प्रीति का तक आपको जाने के जो तरीके हैं वो अलग-अलग हैं, अलग-अलग रास्ते हैं मेरे प्यारे बच्चों। चलिए उन रास्तों को बता देता हूँ। मान लीजिए ये रास्ता ए है, ये रास्ता बी है और ये रास्ता सी है। ये रास्ता क्या है, सी। अलग-अलग रास्तों से जाओगे अलग-अलग वर्क होगा। मान लीजिए रिक्शे वाले को पकड़ लिया आपने और उसे कहा मुझे हे इस पॉइंट ए से मुझे बी तक जाना है, तो रिक्शे वाला बोलता है अगर, अगर, अगर ए वाले रूट से जाओगे तो इतना पैसा लगेगा, बी वाले रूट से जाओगे तो इतना पैसा लगेगा, सी वाले रूट से जाओगे तो इतना पैसा लगेगा। मतलब रास्ता चेंज तो पाथ चेंज, वही पाथ चेंज मतलब वर्क डन डिफरेंट। तो समझ में आया? ऐसे थर्मोडायनामिक प्रॉपर्टी जो रास्ते पे डिपेंड करती है, जो पाथ पे डिपेंड करती है, उसे हम क्या कहते हैं, पाथ फंक्शन। आगे समझ में? तो हम क्या कहेंगे, यस, डेफिनेशन इसकी, those property which depends on, which depend on path choosing is called as path function. आया समझ में? इनको, इनको सिर्फ किससे मतलब है? रास्ते से। जैसे बिल्डिंग के टेरेस पे जाने के लिए आपने अलग-अलग रास्ता लिया, तो जो रास्ता लिया ना वही पाथ फंक्शन है। आया समझ में? यस। रिक्शा वाला आपको अलग-अलग पैसे चार्ज करेगा, रास्ते ए, रास्ते बी और रास्ते सी के लिए। आई होप आपको पाथ फंक्शन समझ में आ गया। तो आपको दो ही पढ़ना है प्यारे बच्चों, इसके एग्जाम्पल याद रखियो। पाथ फंक्शन के एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। कौन-कौन से हैं? जी हाँ, हीट और दूसरा क्या है? वर्क। हीट और वर्क, ये आपको याद रखना है। बोलो कमेंट बॉक्स में याद रहेगा कि नहीं, फटाफट फटाफट फटाफट। अरे सर आपने पढ़ा है तो याद रहेगा ही रहेगा। चलिए अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं मेरे प्यारे बच्चों। अब हम पढ़ने वाले हैं थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम। ये क्या होता है चलिए समझते हैं। थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम मस्त कंसेप्ट है रे बाबा, ये एकदम बोले तो सिंपल, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेने का। यस, चलो क्या है थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम? यस, इसके लिए ले लेते हैं हम लोग क्या, एक मस्त टच वाला पिस्टन। चलो पिस्टन अपना रेडी हो गया। अब ये देखो इसके अंदर गैस भर दिया, तो ये सिलेंडर था अपना, सिलेंडर के अंदर अपन ने लिया पिस्टन। ये सर पहला क्लियर करो, क्या सिलेंडर क्या पिस्टन? ये बाबा ये जो लाल वाला है ना ये सिलेंडर है, उसके अंदर ये जो येलो कलर से मैंने बनाया ना बेटा ये पिस्टन है, और इसके अंदर जो भरा है ना वो गैस है। बोलो कळलं का नाही मुंबई, लवकर लवकर सांगा। सर मुंबई नाही हो महाराष्ट्र। अरे बाई विसरलो। तो ये गैस भरा हुआ है। अब जब ये गैस भरा हुआ है, जब ये गैस भरा हुआ है तो ये गैस का कुछ प्रेशर है P1, ये गैस का कुछ वॉल्यूम है V1, ये गैस का कुछ टेम्परेचर है T1, और इस गैस के कुछ मोल्स हैं N1। आई होप आपको समझ में आ गया। प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है, तो ये गैस की, ये गैस की क्या है? स्टेट है, स्टेट। ये सारे टेम्परेचर, प्रेशर, वॉल्यूम क्या बताते हैं प्यारे बच्चों? गैस की स्टेट बोलते हैं। स्टेट के बारे में बताते हैं, गैस का स्टेट क्या है। अगर आपसे गैस से पूछोगे ए बाबा बता रहे तेरा स्टेट क्या है, तो गैस बोलेगा मेरा प्रेशर ये है, मेरा वॉल्यूम ये है, मेरा टेम्परेचर ये, मतलब गैस ने अपना स्टेट बता दिया। तो जब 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 स्टेट फंक्शन कांस्टेंट होंगे उस कंडीशन को हम क्या बोलेंगे? थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम। तो याद रखना, व्हेनेवर all state function remain constant with time, then we say system is in thermodynamic equilibrium. Thermodynamic equilibrium. तो जब जब सारे स्टेट फंक्शन क्या होंगे, कांस्टेंट होंगे, तब हम क्या कहेंगे, सिस्टम हमारा थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम में है। मान लो पिस्टन यहाँ पे था, ध्यान से देखना, पिस्टन यहाँ पे था, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, चलो ये ले लो। अब पिस्टन धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, पिस्टन धीरे धीरे ऊपर जा रहा है। तो जब जब पिस्टन मूव कर रहा है, जब जब पिस्टन मूव कर रहा है मेरे प्यारे बच्चों, जो गैस का प्रेशर है, जो गैस का वॉल्यूम है, जो गैस का टेम्परेचर शायद चेंज हो रहा है। प्रेशर और वॉल्यूम तो पक्का चेंज हो रहे हैं, बोले समझ में आया। और अगर प्रेशर और वॉल्यूम चेंज हो रहा है मतलब गैस की स्टेट चेंज हो रही है, मतलब जो गैस है वो इक्विलिब्रियम में नहीं है, इक्विलिब्रियम में नहीं है, क्योंकि मैंने क्या बोला, तो वो इक्विलिब्रियम में तब होता है जब वहाँ पे क्या कांस्टेंट होता है, बताओ जल्दी जल्दी जल्दी। ऑल स्टेट फंक्शन मतलब जो प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है, उसकी वैल्यू कांस्टेंट होती है। मतलब सर जब पिस्टन एकदम रुका जैसा होगा ना, तो उसी को अपन थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम बोलेंगे। यस, एकदम सही, एक नंबर, समझ में आ गया आपको। तो जब भी पिस्टन कहीं पे ऑलमोस्ट इंटैक्ट रुका हुआ स्टैटिक दिखेगा, वही थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम की सिचुएशन है। आया समझ में? यस। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने आगे वाले कॉन्सेप्ट पे। तो आगे वाले कॉन्सेप्ट में अपने को पढ़ना है टाइप ऑफ प्रोसेस, या फिर आप लिख सकते हो प्रोसेस एंड इट्स टाइप। क्या पढ़ना है? Process and its type. Done. तो क्या होता है प्रोसेस? मान लीजिए जो हमारा सिस्टम है वो एक थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम में है। थर्मोडायनामिक क्या है? इक्विलिब्रियम है। थोड़ा सा पीछे लेके जाता हूं आपको। मान लीजिए वो ये इसकी अपने जो सिस्टम है उसकी स्टेट ये है, वो थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम में है और आप इसे चेंज करना चाहते हो। आप सिस्टम की थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम की जो कंडीशन है उसे चेंज करना चाहते हो, उसे एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक लेके जा, जाना चाहते हो, एक स्टेट से दूसरे स्टेट, तो क्या लगेगा बोलो प्यारे बच्चों? यस, प्रोसेस। समझ में आया? तो हम किसी प्रोसेस के थ्रू उसका स्टेट चेंज करेंगे। जैसे, जैसे आप 10वीं पास हुए, उसके बाद आप डॉक्टर इंजीनियर बनने वाले हो, तो आप इंजीनियर बनोगे तो उसका प्रोसेस अलग है। समझ में आया? अभी 10th पास हुए तो आपका स्टेट था, अभी 12वीं पास होने का एक स्टेट तक जाने का अपने को, तो क्या करना होगा? यस, प्रोसेस करना होगा। तो आपने कोचिंग लगाई या फिर आपने पर्सनली पढ़ाई किया, किस चीज़ के लिए, नीट के लिए या फिर जेई के लिए, तो डिपेंड करता है एक स्टेट से दूसरे स्टेट तक जाने के लिए प्रोसेस लगेगा। ओके, आगे देखिए, तो सबसे पहला प्रोसेस पढ़ेंगे हम लोग प्यारे बच्चों। कौन सा? सबसे पहला प्रोसेस पढ़ेंगे हम लोग आइसोथर्मल प्रोसेस। तो क्या नाम है प्रोसेस का हमारे? Yes, isothermal process. अब इसमें जो देख रहे हैं आप ये शब्द कौन सा? आइसो, इसका मतलब होता है कांस्टेंट या फिर फिक्स या फिर इक्वल। और यहाँ थर्म जो है इसका मतलब है टेम्परेचर। क्या है? टेम्परेचर। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट चीज, टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। आपको मैं बुलेट पॉइंट के फॉर्म में लिख के दूंगा जिससे आपका काम बड़ा ही आसान हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो क्या होगा? टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट। जो टेम्परेचर है वो क्या रहने वाला है? वो कांस्टेंट रहने वाला है। समझ में आया? मतलब आप क्या कह दोगे? Del T is equal to zero. Sir इसका मतलब क्या है? फाइनल टेम्परेचर जिसे हम टी टू कहेंगे minus initial temperature is equal to zero. मतलब क्या सर? जीरो मतलब टी टू जो है वो बराबर है किसके? टी वन के। बोलो कंपनी, समझ में आया या नहीं? सर आइसोथर्मल प्रोसेस का एग्जाम्पल दो। अरे अपना ह्यूमन बॉडी रे बाबा, ह्यूमन बॉडी आइसोथर्मल प्रोसेस, समझ में आया? यस और नो? यस। और एक चीज़ याद रखना, अगर टेम्परेचर का कोई चेंज नहीं होगा, अगर कोई टेम्परेचर का चेंज नहीं होने वाला है तो हमारा इंटरनल एनर्जी भी क्या होगा? कांस्टेंट। समझ में आया? हमारा जो सिस्टम है उसका इंटरनल एनर्जी भी क्या कांस्टेंट होगा, तो डेल यू भी जीरो होगा। याद रखना, याद रखना। What is U? U is internal energy. U is called as internal energy. आया सबको समझ में? तो यू क्या है? इंटरनल एनर्जी। और ये डेल्टा क्या रिप्रेजेंट करता है सर? तो डेल्टा रिप्रेजेंट करता है मेरे बच्चों चेंज। क्या रिप्रेजेंट करता है? चेंज। आई होप सबको समझ में आ गया। ठीक है, एकदम सिंपल, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेगा। आइसो बोला तो कांस्टेंट, थर्म से क्या याद रखने का? T for therm, T for what, temperature. हो गया ना वीडियो खत्म, समझ में आया? और ऐसा टेम्परेचर भी कांस्टेंट, यू रिमेंबर टेम्परेचर भी कांस्टेंट, तो उसके साथ याद रखना ए यू टू बी कांस्टेंट। आया समझ में? डेल यू। आगे देखो तो हो गया है अपना पहला वाला। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, आइसो बेरिक प्रोसेस।
आइसो मतलब वही चीज बच्चों, बताओ क्या आइसो मतलब सेम क्या होता है? आइसो कांस्टेंट। और बार, बार मतलब क्या? प्रेशर की यूनिट है, मतलब वो मत समझ लेना चांदनी रातें मेरे पिया मेरे पिया, वो सब नहीं है बाबा। यहाँ पे बार का मतलब क्या है? प्रेशर की यूनिट। आया समझ में? तो यहाँ पे क्या लिख देंगे? The process in which pressure remains constant, the process in which pressure remains constant throughout. जो प्रेशर है, जो प्रेशर है, प्रेशर वो कांस्टेंट रहेगा। हाँ सर बहुत कांस्टेंट रहता है प्रेशर, ये बारहवीं में जब से मैं आया हूँ ना तब से प्रेशर बहुत है मेरे दिमाग पे। अरे बाबा ये सिस्टम के प्रेशर का बात चल रहा है, समझ में आया? तो pressure remains constant, so what we can say del P is equal to zero. बोलो कंपनी, समझ में आया कि नहीं? अरे सर ये तो बहुत ही सिंपल है, P two minus P one is equal to zero. डंग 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 डुंग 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 डुंग, बहुत ही सिंपल सर, अपने को तो समझ में आ गया। यस सर, इसका एग्जाम्पल भी दे दो। अरे जो लैब में सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं ना बेटा, वो सारे अपने आइसोबोरिक प्रेशर ही होते हैं। क्या होते हैं? आइसोबेरिक, जो अपन लैब में करते हैं वो सारे। चलो नेक्स्ट देखते हैं। अभी नेक्स्ट बोले तो कौन सा प्रेशर, चलो थोड़ा सा दूसरा कलर भी ट्राई करते हैं, आइसोकोरिक प्रोसेस। ये कौन सा है? Isochoric process. सर ये कलर थोड़ा अजीब दिख रहा है। ओके ओके, कोई टेंशन नहीं लेने का, अपन इससे इसको कन्वर्ट कर डालते कलर को, ठीक है। अपने पास बहुत कलर है कंपनी, बोलो अभी क्या बोलते। तो ये हो गया आइसोचोरिक। अरे चोरिक नहीं रे बाबा, हम्म, हे चोरिक नहीं है ये, ये कोरिक है मेरे दोस्त। क्या है कोरिक? चोरिक नहीं, कुछ भी मत बोलो। हाँ आइसो मतलब सेम, क्या बोलोगे? Volume remains same, volume remains same throughout the process. मतलब क्या कह सकते हो, डेल we जो है मेरे प्यारे बच्चों जीरो है, मतलब V two minus V one is equal to zero. प्रेशरवा में कोई चेंज, अरे सर प्रेशर नहीं वॉल्यूम, यस वॉल्यूम में कोई चेंज होने वाला नहीं है, मतलब we to और we one क्या है, सेम है। फाइनल वॉल्यूम इनिशियल वॉल्यूम दोनों सेम है मेरे बच्चों, और इसीलिए हम लोग इसे क्या कहते हैं, आइसोकोरिक प्रोसेस। इसका एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल क्या है, processes dealt in close container, process dealt in close container. समझ में आया? बंद कमरे में होने वाले रिएक्शन, I mean to से बंद कमरे में होने वाले मतलब जो कंटेनर है वो क्लोज होना चाहिए, नहीं तो यहाँ की ऑडियंस तो बड़ी डेंजरस है भैया, कुछ भी मीनिंग निकाल सकती है। समझ में आया?
चलिए ये क्या हो गया? यस, तो हमारे चार प्रोसेस हो गए, आइसोथर्मल तीन ही हुए, आइसोथर्मल, आइसोबेरिक, आइसोकोरिक। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, can you predict? Yes, adiabatic process, adiabatic process. चलो अंडरलाइन कर देते हैं इसे। तो ये है हमारा एडियाबैटिक प्रोसेस। तो दिस इज एडियाबैटिक प्रोसेस। अब इसमें क्या है, अंदर कोई ना आ सके ना बाहर कोई जा सके। एडियाबैटिक प्रोसेस आया ना भैया, याद रख लेने का अपनी नोरा आगे लिए। कौन आ गया है? नोरा। यस, हीट हीट, गर्मी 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 गर्मी, समझा? तो एडियाबैटिक में आप क्या बोलोगे? Yes, no heat is, no heat, no heat is absorbed और रिलीज्ड। मतलब जो हीट है वो ना तो एब्जॉर्ब होगी ना तो रिलीज होगी, मतलब Q जो है वो कांस्टेंट होगा। जी हाँ, हम Q को रिप्रेजेंट करते हैं हीट को दिखाने के लिए, मतलब हम Q रिप्रेजेंट करते हैं हीट के, यहाँ पे हीट के बदले we'll write its symbol Q। ठीक है, अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है सर, तो क्या Q जीरो होगा? नहीं, यहाँ पे प्लस Q माइनस Q ये दोनों क्या होंगे? जीरो। ये हीट आया और ये हीट गया, ये जीरो हो जाएगा। आया समझ में? और ऐसे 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 केस में अगर सिस्टम काम करेगा, ध्यान से सुनना, अगर सिस्टम काम करेगा भिड़ू, अगर सिस्टम ने काम किया तो उसका टेम्परेचर कम हो जाएगा। कैसे बताओ? हीट तो आ नहीं रही है तो सिस्टम काम करेगा तो क्या हो जाएगा? बराबर, पहला बहुत एनर्जेटिक था, पहला बहुत गर्म था, बाद में उसका टेम्परेचर क्या हो गया? कम। काम कर दिया ना। सिस्टम अगर काम करेगा तो उसकी एनर्जी कम हो जाएगी, और अगर सराउंडिंग काम करेगा, कौन? ओ ये क्या आ गया भिड़ू, थोड़ा सराउंडिंग को लेफ्ट में लिखना पड़ेगा भाई, चलो ले लेते हैं। तो अगर सराउंडिंग ने काम किया, इफ सराउंडिंग डज वर्क, तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। सर सराउंडिंग किस पे काम करेगा? यस मेरे प्यारे बच्चों, सिस्टम पे काम करेगा, तो सिस्टम का जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाएगा। Is that clear? तो हमने कितने प्रोसेस पढ़ लिए? यस, चार प्रोसेस पढ़ लिए। अभी फटाफट बताता हूँ। आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट रख देना, समझ में आया। उसके बाद आइसोबेरिक में प्रेशर कांस्टेंट रख देना, ये देखो इधर लिखा है del P is equal to zero. और आइसोकोरिक में भैया वॉल्यूम कांस्टेंट है तो चेंज इन वॉल्यूम जीरो रख डालना। और एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या है, एडियाबैटिक, एडी एडी एडी, याद है याद है याद है याद है ना, हीट कोई आएगी ना हीट कोई जाएगी। यस सर, नोरा, गर्मी गर्मी गर्मी, समझ रहा हूँ सर, यस। ठीक है प्यारे बच्चों, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस पे। व्हाट इज दैट? तो वो है रिवर्सिबल प्रोसेस। कौन सा प्रोसेस? Reversible process. देखो देखो वो आ गया। सर कौन? वही रिवर्सिबल प्रोसेस। तो what is this? This is called as reversible process. Reversible process मतलब क्या होता है बच्चों? रिवर्सिबल प्रोसेस क्या है? जो कभी भी रिवर्स हो सके, जो कभी भी क्या हो सके, रिवर्स। मान लीजिए आप लोग कार ड्राइव कर रहे हो या फिर बाइक ड्राइव कर रहे हो या फिर साइकिल चला रहे हो, तो जब साइकिल बहुत फास्ट चलेगी तो क्या तुरंत साइकिल को पीछे लेके आ सकते हो? ना, तुरंत पीछे कब लेके आ सकते हो? जब बहुत धीरे धीरे चल रहा है। ऐसे मैं चल रहा हूँ एकदम धीरे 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 धीरे, तो तुरंत पीछे आ सकता हूँ। मतलब क्या, आगे जाने का मेरा एक फोर्स है, ड्राइविंग फोर्स, और पीछे भी आ रहा हूँ कब? जब एक ऑपोजिट फोर्स है। कौन सा? Opposing force. समझ में आया? तो जब प्रोसेस को धीरे धीरे करोगे ना मेरे भाई, तो प्रोसेस क्या होगा? रिवर्सिबल। तो देखो यहाँ पे पहला पॉइंट क्या लिखेंगे, रिवर्सिबल प्रोसेस में द डिफरेंस, कलर चेंज कर देते हैं यार, the difference between driving and, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है, अगर ये लिख दोगे ना टीचर बोलेगा ऐड अपना बच्चा तो सही है यार। Difference between driving and opposing force is infinitesimally, इसको थोड़ा सा लेफ्ट में ले लेते हैं, इज इनफाइनाइटेसिमली स्मॉल। मतलब जो ड्राइविंग फोर्स है और जो अपोजिंग है वो बहुत ही क्या होना चाहिए, उनके बीच का डिफरेंस यस बहुत कम होना चाहिए, तब आप बोल पाओगे क्या है कि प्रोसेस क्या है, रिवर्सिबल। समझ में आया? मतलब the process can be reversed at any instant. The process can be reversed at any instant by changing condition. आप कंडीशन को चेंज करके रिवर्सिबल प्रोसेस को ला सकते हो। समझ में आया? कंडीशन को चेंज करके क्या कर सकते हो, रिवर्सिबल प्रोसेस को ला सकते हो। अगर आप महाराष्ट्र गवर्नमेंट टेक्स्ट बुक देखोगे बच्चों तो उसमें कुछ फीचर्स लिखा है, अगर वो फीचर्स ही लिख दोगे ना आप रिवर्सिबल प्रोसेस में काम बन जाएगा। येस, फीचर ही मतलब वो जो पूरा रिवर्सिबल प्रोसेस एक्सप्लेन किया है ना उसी का शॉर्ट में दिया है। समझ में आया? The process which can be reverse at any instant, कभी भी उसको रिवर्स कर पाओ। समझ में आया? अब जब रिवर्स करना है आपको तो धीरे धीरे होगा प्रोसेस, मतलब बहुत टाइम लेगा। आ गया सबको समझ में? यस। तो यहाँ पे क्या लिखोगे? तो पहला क्या है, the difference between driving and opposing force is infinite in solve, can be reversed at any instant of time और any instant by changing the condition, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो at every stage, at every stage equilibrium is attained. At every stage equilibrium is attained. और लास्ट पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ स्टेप में होगा। किसमें? Yes, infinite number of step. हो गया अपना काम, हो गया। समझ में आया? ये चार पॉइंट अगर जनता तुमने लिख दिया ना, काम बन गया भाई, काम बन गया, एकदम मस्त काम बन गया अपना। आ गया सबको समझ में? तो ये थे हमारे कौन से पांच प्रोसेस प्यारे बच्चों। कौन कौन से? आइसोथर्मल, आइसोबेरिक, आइसोकोरिक, फिर उसके बाद adiabatic and finally the reversible process. ये चार पॉइंट अगर आपने लिख दिए तो आपका काम बन गया। डन डन, एकदम सही। यस। अब हम लोग देखने वाले हैं क्या? Yes, nature of heat and work. आया सबको समझ में? बट उसके पहले अगर आपको याद हो तो मैंने आपको थर्मोडायनामिक इक्विलिब्रियम पढ़ाया था। अब मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ? Nature of work, nature of work और हीट। तो चलिए शुरू कर देते हैं उसे भी। इस पूरे थर्मोडायनामिक चैप्टर में प्यारे बच्चों हम जो वर्क देखते हैं, वो जो हमारा वर्क होता है वो कौन से टाइप का होता है? यस, पीवी टाइप का वर्क। समझ में आया? कौन सा? पीवी वर्क, या फिर आप बोल सकते हो एक्सपेंशन वाला work. Is that clear? So here we talk about Expansion work. Sir ये वर्क होता क्यों है? अरे सिंपल सी बात है, सिस्टम एक स्टेट से दूसरे स्टेट पे जाएगा तो भैया कोई वर्क तो करेगा ना। यस यस यस। और मैकेनिक्स में आप क्या पढ़ते हो? मैकेनिक्स, यस, फिजिक्स की ब्रांच है भैया। मैकेनिक्स में आप क्या पढ़ते हो? सर ये मैकेनिज्म आ गया, केमिस्ट्री आपसे निकल ही नहीं रहा है, खून में बसा हुआ है chemistry. Mechanics, is that clear? तो मैकेनिक्स में आप क्या पढ़ते हो कि वर्क क्या होता है? Work is nothing but force into displacement. आगे समझ में क्या होता है वर्क? Force into displacement. तो प्यारे बच्चों हम क्या कह सकते हैं, फोर्स, फोर्स की यूनिट क्या है? पास्कल, यस। और अपना एक क्या है? डिस्प्लेसमेंट। ऑब्वियसली इसका यूनिट क्या होगा? मीटर, सेंटीमीटर, जो भी ले लो, बट हम डायमेंशन सेम रखेंगे तो यहाँ पे पास्कल की जगह पे क्या रखेंगे? मीटर। तो ये हो गया आपका फोर्स। और ये क्या सर, ये तो प्रेशर की यूनिट है, चलो ठीक है, डायमेंशनली करेक्ट करते हैं। तो work is equal to force into displacement. और यहाँ पे जो आपने देखा होगा हमने जो काम किया है वो कौन से फॉर्म में काम किया है? प्रेशर के टर्म में। ऑब्वियसली पिस्टन पे आप प्रेशर लगाओगे तो पिस्टन नीचे आएगा, गैस पिस्टन पे प्रेशर लगाएगी तो पिस्टन किधर जाएगा? ऊपर। ऐसे टाइप का सब किया है ना, तो यस वैसा वाला ही करते हैं। तो व्हाट इज प्रेशर? प्रेशर क्या है बच्चों? प्रेशर है फोर्स पर यूनिट एरिया। चलिए प्रेशर है फोर्स पर यूनिट एरिया, तो हम प्रेशर की यूनिट लेंगे, ये हो गया न्यूटन और ये हो गया मीटर स्क्वायर। समझ में आया? तो ये हो गया न्यूटन पर metre square. Is that clear? चलिए तो यहाँ पे न्यूटन पर मीटर स्क्वायर हो गया, आया आपको समझ में? यस, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और ये डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मान लीजिए आप मीटर क्यूब है, तो ये क्या आ जाएगा? यस, फोर्स की जगह पे हम लोग रख देंगे पीवी वर्क, पीवी वर्क की बात कर रहे हैं, प्रेशर एंड वॉल्यूम। तो यहाँ पे हमारा प्रेशर का हो गया फोर्स पर यूनिट एरिया, और वॉल्यूम आप क्या ले लो, वॉल्यूम भी चलो मैं यहीं पे बता देता हूँ आपको, वॉल्यूम ले लेना है डीएम क्यूब। सर ये वॉल्यूम कहाँ से आ गया सर? या मीटर क्यूब, क्या लेना है? Metre cube. सर ये वॉल्यूम कहाँ से आ गया? चलिए थोड़ा याद दिलाते हैं आपको खेला। ये देखिए, ये जो पिस्टन है प्यारे बच्चों, अगर आपको याद हो तो जब ये एक्सपैंड होगा तो ऑब्वियसली पिस्टन कैसा होता है अपना, कैसा होता है? ऐसे डिस्क जैसा होता है, डिस्क जैसा। और सिलेंडर में तो ऐसे सिलेंडर में जो पिस्टन है ऊपर जाएगा ऊपर, तो वॉल्यूम का चेंज आएगा, और वॉल्यूम क्या होगा? यस, मीटर क्यूब। आया समझ में? अलग अलग यूनिट लोगे तो अलग अलग आंसर आएंगे, ठीक है। अब ये देखो, तो ये क्या हो गया? मीटर क्यूब। अब रख दीजिए ये न्यूटन पर मीटर स्क्वायर इंटू क्या आ गया ये? Metre cube, that is nothing but newton metre. Yes, और ये न्यूटन मीटर ही क्या होता है मेरे बच्चों? यस, जूल। मतलब आप ऐसे कह सकते हो कि सिस्टम वर्क करके अपनी एनर्जी एक्सचेंज करता है सराउंडिंग के साथ। यस, एक नंबर, एकदम सही समझे। और यहीं पे भी वो भी आ सकता है, वर्क का यहाँ पे सिंपल फोर्स क्या हो गया? न्यूटन, और डिस्प्लेसमेंट मीटर आ गया ना भैया, newton metre. Is that clear? ऐसा। या फिर और एक आप चीज याद रख सकते हो, बताइए क्या, अगर आपने क्या लिया, प्रेशर को लिया एटमॉस्फेयर, प्रेशर को क्या ले लिया, एटमॉस्फेयर। चलिए थोड़ी जगह मैं यहां से यूज कर लेता हूं। मान लीजिए अगर प्रेशर को आपने क्या ले लिया, प्रेशर को आपने ले लिया एटीएम। सर एटीएम पैसा आने वाला है? अरे नहीं रे बाबा, एटमॉस्फेयर। और जो वॉल्यूम है वो ले लिया लीटर, तो पीवी वर्क क्या हो जाएगा? यस, लीटर एटमॉस्फेयर। तो पीवी वर्क क्या हो जाएगा? लीटर एटमॉस्फेयर। ये लीटर एटमॉस्फेयर क्या है? Yes, pressure volume work. I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। ऐसे तो सर ये एक्सपेंशन वर्क का कुछ एग्जाम्पल मिल सकता है क्या? ऑब्वियसली जरूर मिलेगा। समझ में आया, एकदम सिंपल। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूं, चलो देखो इधर। अब लेता हूं मैं एक पिस्टन प्यारे बच्चों। सर पहला सिलेंडर लेना पड़ेगा। यस, पहले सिलेंडर ले लेते हैं। अब देखिए ये हो गया अपना सिलेंडर और ये आ गया अपना पिस्टन, ये देखो। और मान लो इसके अंदर अपन एक रिएक्शन कर रहे हैं, कौन सा reaction? Yes, H two O two is giving what? H two O plus O two. Reaction लिखा है तो उसको बैलेंस करना भी मांगता है, तो ये two H two O two gives two H two O plus two O two. अरे सर टू टू फोर, ये तो गड़बड़ है। यस, ये टू नहीं आएगा, तो देखो ना टू टू ज़ा फोर, ये बैलेंस हो गया, ठीक है। ये कौन से स्टेट में? यस, लिक्विड। ये भी क्या है? लिक्विड। और ये क्या है? गैस। Is that clear? तो देखिए लिक्विड ने टूट के क्या दिया? गैस दिया। लिक्विड ने टूट के क्या दिया? गैस दिया। मतलब ये पिस्टन किधर जाने वाला है? ऊपर जाने वाला है, ऊपर ऊपर ऊपर। आया सबको समझ में? अगर ऊपर गया पिस्टन, अगर ऊपर गया, इस प्रोसेस में कोई हीट का एक्सचेंज नहीं होता, हीट का कोई एक्सचेंज नहीं है।
इसमें हीट का कोई भी एक्सचेंज नहीं है। एकदम इंपॉर्टेंट बात बच्चों याद रख लेना, कोई भी हीट का एक्सचेंज नहीं है। तो फिर आप ऐसे कह सकते हो कि जो पिस्टन है ये ऊपर जाता है, इसका मतलब क्या है? सिस्टम ने वर्क किया। सिस्टम ने क्या किया? वर्क किया। सिस्टम ने वर्क किया। आ गया समझ में? तो जब भी एक्सपेंशन होगा, whenever there is expansion, work is done by the system. आ गया समझ में? आ गया समझ में? सर सिस्टम कौन? ये जो ऑक्सीजन गैस निकली थी ना, ऑक्सीजन गैस, इसी ने इस पिस्टन को ऊपर फेंक दिया। So whenever piston goes upward, piston goes upward, work is done by the system. तो चलिए इसी का रिवर्स भी ले लेते हैं प्यारे बच्चों। तो इसका रिवर्स क्या है? अगर पिस्टन नीचे आता है, पिस्टन कम्स डाउनवर्ड, इसका मतलब क्या है? कोई हीट का एक्सचेंज नहीं हुआ है, अभी भी कोई भी हीट एक्सचेंज नहीं हुई है। और अगर पिस्टन डाउनवर्ड आता है, मतलब, मतलब सराउंडिंग ने वर्क किया है, सराउंडिंग ने वर्क किया है। और जब सराउंडिंग वर्क करेगा सिस्टम पे, तो सिस्टम की एनर्जी, सिस्टम की एनर्जी बढ़ जाएगी। आया समझ में? और यहाँ पे सिस्टम ने वर्क किया, तुम काम करोगे बबुआ तो तुम्हारी एनर्जी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। एकदम सिंपल। तो ये तरीका है क्या? ये तरीका है क्या? एनर्जी का एक्सचेंज करना, एनर्जी का एक्सचेंज करना वर्क करके, मतलब वर्क के थ्रू भी एनर्जी का एक्सचेंज हो सकता है। सर इसका एग्जाम्पल बताइए जब पिस्टन नीचे आएगा। चलिए अब यही सेम चीज़ मैं आपको यहाँ पे लेके बताता हूँ। ये देखिए, ये पिस्टन था अपना, यस, ऐसा ही पिस्टन इधर पकड़ लो, डन। अब देखो इसके अंदर रिएक्शन क्या होगा, एकदम सिंपल। इसके अंदर रिएक्शन हो रहा है अमोनिया गैस प्लस HCl, ये भी क्या है? गैस। और इसके अंदर बनेगा क्या? यस, इसके अंदर बनेगा क्या? NH4Cl, और वो क्या है? सॉलिड। नो डाउट अगर आप Maharashtra State Board की टेक्स्ट बुक देखेंगे तो उसमें ऐसे यहाँ पे वेट दिखाता है, तो आप भी चाहिए तो वेट बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे वेट डन ऐसे। अब जरा देखिए, गैस था, गैस था, सॉलिड बन गया, मतलब पिस्टन किधर आ जाएगा? यस बिडू, नीचे आ जाएगा। किधर आ जाएगा? नीचे, नीचे। सिस्टम किधर आ जाएगा? नीचे। एकदम सिंपल। तो ये कौन सा वर्क हो गया? यस, कंप्रेशन। इसमें कौन सा वर्क होगा? यस, कंप्रेशन वर्क, एकदम क्लियर। और यहाँ पे कौन सा वर्क होगा? यहाँ पे, यहाँ पे Expansion work. तो आपने पढ़ लिया किसका? यस, नेचर ऑफ वर्क। और फिर दूसरा क्या है? Nature of heat. Nature of heat वो तो एकदम सिंपल है। नेचर ऑफ हीट मतलब मेरा टेम्परेचर टी वन, सामने का टेम्परेचर टी टू, तो हीट जो है वो फ्लो करेगी कहाँ से कहाँ? High temperature to low temperature. Heat always flows from what? High temperature to low temperature. आ गया एकदम समझ में। तो आपने नेचर ऑफ वर्क भी पढ़ लिया, नेचर ऑफ हीट भी पढ़ लिया। तो आज के इस एपिसोड में प्यारे बच्चों हमने क्या-क्या डिस्कस कर लिया? यस, हमने स्टेट फंक्शन क्या है, पाथ फंक्शन क्या है वो डिस्कस कर लिया। उसके बाद थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम डिस्कस कर लिया। उसके बाद हमने अलग-अलग टाइप के प्रोसेस डिस्कस किए। बताइए कौन-कौन सा, मेरे साथ ही बोलिए। यस, आप कंप्यूटर के पीछे हैं बट फिर भी isothermal process, isobaric process, isochoric process, adiabatic process, reversible process. फिर उसके बाद आपने क्या पढ़ा? Yes, nature of work and heat. Heat का सिंपल है, high temperature to low temperature. I hope आपको एकदम अच्छे समझ में आ गया है प्यारे बच्चों। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और उस बेल वाले आइकन को भी दबा दीजिए ताकि हम जब भी वीडियो का लोड समझ में आ रहा है ना, सर ये क्या बोल गए बीच में, आपको सब समझता है यार, ठीक है। तो प्यारे बच्चों पढ़ते रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो। Bye bye, bye bye, bye.